स्क्वार रूट आफ एक फोर सिक्स फोर स्क्वार रूट का हम अपना रूट के द्वारा लिखते हैं गनीत में सिंबोलिक रूप से और इसको हिंदी में हम वारग मुल्ग के नाम से जानते हैं अभी जो हम मैथट गाम में लेने वाले हैं वो है आपका डिविजन मैथट यानि भाग विधी बहुत आसान है स्टेप आ स्टेप पूरा समझेंगे तो आप इस विडि़ी को पुरा देखें शुरात करते हैं दोस्ता हुआ इसमें देखिए आप डिविजन मैथट में कुछ ऐसे समझ सकते हैं फस्ट स्टेप वान क्या समझाया दो अंगों का जोड़ा फिर दो अंगों का जोड़ा ऐसे जोड़े बना दिये दो जोड़ा को साथ लेकर अंदर का जो आपका जोड़ा है इसको हम बार लिखाए इसके अधार पर हम एक ऐसी संख्या का चुनाओ रहे हैं जिसका खुद के साथ गुणा करने पर जो वेल्यू आ रहा है वो आपका इससे क्या रहना चीए कम या इसके बराबर या एटी-फॉर के बराबर या लेस देन एटी-फॉर यानि एटी-फॉर से चस्ट का तो हमने दोस्तों हाइस कहां तक ले सकते हैं नाइन तक ले सकते हैं यही नाइन का नाइन के साथ मुल्टिप्लाइ करने पर वह आपका एटी-फॉर से देखी कम आ गया है इसका मतलुब हमें और को संख्या को चेक करने की जुरूरती नहीं है इसको स्लेट कर देखेंगे यहां पर गुणा यहां लिख दिया इसको आपने व्यस्तित कर लिए पहला यहां पर स्लेक्शन करना है तो नाइन का स्लेक्शन हो गया क्योंकि यह हमारी कंडिशन को से टिस्टाइक करना है यह नि एक्जाम में पास हो गया ओके थर्ड इस्टेप इनको अगला जो गुरूफ है इसको हम यहां ले आएंगे यहां तक बात के लिए रहे अब इसके साथ कौन से संख्या लें उसका मल्टीप्लाइ करें अब एक ही यह सैंब इसके लिए चेक की जाएगी लेकिन यहां संख्या तुनने का थोड़ा तरीका ले रहे वहां से देखें की खुद के साथ गुणार था अब इसके साथ लिया जाएगा कैसे मैं लेके लिया दो ना किया एक के रही चला गया कितना आ गया तुनिसोच फुलिया आपने दो खुलिया देखे इसके ब्राबर आया आपके बुड़ा करने पर ठीक है मैनस किया जीरो आ गया आ गया हमारे पास कोई भी गुरूप नहीं प्रोसेस कंप्रीट हुआ तो इसका स्क्वार रूट का वेल्यू निकला है कितना है ना इंटीटू इस तरह के से हम यहां पर समा सकते हैं के इस पर रूट्स यानि अन्डूट का वेल्यू कैसे निकालते हैं वीडियो कैसा लगा नीचे कॉमेंट कर बाता है चैनल को सब्सक्राइब करें धने बाद आपे उलगाएब को सब्सक्राइब करें वीडियो कि ने अन्डूट अन्डूट लुटट इस तरह करें दोद्सक्राइब करेंगें।